Hello everyone, welcome to our Kshitij batch IIT JAM 2023। मैं हूं डॉक्टर आशीष और आज की क्लास में आ, मैं कुछ डिस्कस करने जा रहा हूं आप लोगों से। तो मैंने लास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर्स देखे थे, उसके अंदर कुछ क्वेश्चंस जो हैं वो आए हुए हैं और वो फ्रीक्वेंटली क्वेश्चंस जो थे वो क्वेश्चन आया हुआ है। तो मैंने उसको नाम दिया है प्रोबेबल क्वेश्चन। यहाँ से डेफिनेटली एक क्वेश्चन जो है वो अराइज होने के पूरे पूरे चांसेस हैं और क्वेश्चन अगर यहाँ से अराइज हुआ तो वो घूम फिर के मतलब एक पैटर्न पे ही वो क्वेश्चन चल रहा है। तो देखते हैं किस तरह के क्वेश्चंस यहाँ से आए हुए हैं और कैसे उनको सोल्व करना है। ये क्वेश्चन देखो, match the pathogen listed in column one with the disease listed in column two. Question ये देखो, उसके बाद इसमें क्या है, इसमें प्रोटोजोन डिजीज, बैक्टीरियल डिजीज या वायरल डिजीज, वहां से क्वेश्चन आया है। और एक एक बार ऐसा क्वेश्चन आया था कि उसने फाइलम का के बारे में पूछ लिया था, तो वो क्वेश्चन बिल्कुल अलग था, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली क्वेश्चन जो आया है वो पैरासिटिक पैथोजन से वो क्वेश्चन आया हुआ है। और हम देखते हैं पैथोजन्स में इसमें बैक्टीरिया भी है, प्रोटोजोन भी है, वायरसेस भी है। क्वेश्चंस आगे की तरफ चलते हैं और देखते हैं क्वेश्चंस। देखो ये वाले क्वेश्चंस हो गए। Choose the option that show the correct pairing of disease with their corresponding causative organisms. ये क्वेश्चन देख लो। नेक्स्ट पे चलो, match the entries in group one with group two. ये क्वेश्चन है, ये टॉक्सिन्स है, कोलेरा टॉक्सिन, कोलेरा टॉक्सिन हो गया, डिप्थीरिया टॉक्सिन हो गया, लाइपोपॉलीसैकेराइड हो गया, टेटनस टॉक्सिन जो है वो हो गया। तो इसमें पूछा गया है कि ये किस तरह के टॉक्सिन जो है, ये किस तरह के टॉक्सिन हैं। तो एक तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा अलग आया हुआ है। इसके बाद एक और क्वेश्चन था, ये वाला क्वेश्चन, ये क्वेश्चन थोड़ा सा अलग है, बाकी जितने टाइम भी रिपीट हुआ है ये क्वेश्चन, ये थोड़ा सा अलग है। आगे देखो, ये वाला बिल्कुल उसके जैसा ही है क्वेश्चन जो उठता आया है यहाँ से, ये क्वेश्चन भी बिल्कुल उसके जैसा ही है। और ये क्वेश्चन देखो, तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि यहां से एक क्वेश्चन हर बार आया हुआ है। ये 2022 में ये क्वेश्चन यहां से आया हुआ है। Match the entries in group one with entries with in group two. तो इसमें ये पॉजिटिव एजेंट्स दे दिए, इसमें कुछ कंडीशंस दे दी, इनको मैच करना है। लेकिन उससे पहले हम कुछ चीजें यहाँ पे देख लेते हैं स्टार्ट करने से पहले, ताकि आपको भी इजी रहेगा ये जो पार्ट है इसको सोल्व करने के लिए।
चलिए देखते हैं, मैंने यहां कुछ मेंशन किया है protozoa and their disease, protozoa और उनसे होने वाली डिजीज। ये सारी जो की सारी जो स्लाइड है, complete slide, it is based on the protozoan disease. और कुछ में हमने वेक्टर्स के बारे में भी बात की है, काफी सारे एग्जाम्स में वेक्टर्स के बारे में पूछ लिया जाता है। तो स्टार्ट करते हैं, मैंने प्रोटोजोन डिजीज मेंशन की है, मैंने बैक्टीरियल डिजीज मेंशन की है और मैंने मेंशन किया है वायरल डिजीज। सिम्टम्स मेंशन नहीं किए गए हैं इसके अंदर कि सिम्टम्स क्या हैं उसके, मैंने उसका पॉजिटिव एजेंट और डिजीज कौन सी कोज कर रहा है, और कुछ केस में हमने वेक्टर्स देखे हैं। तो ये वाला जो पार्ट है ये प्रोटोजोआ और उनसे रिलेटेड डिजीज वाला का पार्ट है। आगे मैंने मेंशन किया है क्या, फाइलम अमीबोजोआ, यहां से फाइलम अमीबोजोआ में एंटामोबा हिस्टोलिटिका, एंटामोबा जिंजिवेलिस, यहां से ये कौन से डिजीज कोज करते हैं, बैक्टीरियल पैरासाइट्स हो गए। और इसके अलावा क्या है, इसके अलावा वायरल पैरासाइट्स हमने यहां पे क्या कर दिए, मेंशन कर दिए। चलिए एक बार स्टार्ट करते हैं यहां से। जस्ट आप लोग ये पार्ट्स को देख लो एक बार, क्वेश्चन सोल्व करना फिर आपके लिए इजी रहेगा। सबसे पहले बात करते हैं प्रोटोजोआ। तो प्लाज्मोडियम एंड प्लाज्मोडियम की जो भी स्पीसीज हैं, Plasmodium vivax, Plasmodium ovale, Plasmodium falciparum, Plasmodium malariae, चार स्पीसीज मेंशन कर दी प्लाज्मोडियम की। ये सारे के सारे क्या हैं, all of these are protozoa. Trypanosoma, उसके बाद सेकेंड ट्रिप्नोसोमा की स्पीसीज, लेशमानिया, लेशमानिया की दूसरी स्पीसीज, ट्राइकोमोनास की स्पीसीज और उससे होने वाली डिजीज। तो सबसे हम पहले देखते हैं कि प्लाज्मोडियम वाइवैक्स से कौन सी कंडीशन अराइज होती है। हमें यह पता है कि प्लाज्मोडियम से मलेरिया कोज होता है और पॉजिटिव एजेंट जो है प्लाज्मोडियम होता है, जीनस, उसकी अलग-अलग स्पीसीज जो है वो अलग-अलग कंडीशंस कोज करती हैं। और कैरियर क्या होता है इनका, कैरियर होता है mosquito, that is Anopheles mosquito, female Anopheles mosquito. Plasmodium vivax से कंडीशन अराइज होती है, दैट इज टर्शियन मलेरिया और वाइवैक्स मलेरिया। प्लाज्मोडियम ओवेल से जो कंडीशन अराइज हो रही है दैट इज मिड टर्शियन और ओवेल मलेरिया। आपको ऑप्शन में ओवेल मलेरिया भी दे सकता है, मिड टर्शियन मलेरिया भी दे सकता है। तो ये चीजें आपको याद रखनी है, टर्शियन मलेरिया, मिड टर्शियन और प्लाज्मोडियम फाल्सीपेरम से होता है सब टर्शियन मलेरिया और मैलिग्नेंट मलेरिया, सेरिब्रल मलेरिया।
प्लाज्मोडियम फाल्सीपेरम से। लास्ट में है प्लाज्मोडियम मलेरियाई, यहां से क्या होता है? यहां से क्वार्टन मलेरिया होता है। ये क्या था? टर्शियन। ये तीनों के तीनों क्या है? टर्शियन। एक टर्शियन, दूसरा मिड टर्शियन, तीसरा सब टर्शियन। लेकिन फोर्थ है प्लाज्मोडियम मलेरियाई, यहां से क्या कंडीशन अराइज होती है? क्वार्टन मलेरिया। यहां से कंडीशन अराइज होती है क्वार्टन मलेरिया की कंडीशन। अब नेक्स्ट प्रोटोजोआ की तरफ हम लोग मूव करते हैं। हमारे नेक्स्ट प्रोटोजोआ में आता है ट्रिप्नोसोमा गैम्बियंस। ट्रिप्नोसोमा गैम्बियंस प्रोटोजोआ, एक तो ये हो गया ट्रिप्नोसोमा गैम्बियंस, इसकी वजह से जो कंडीशन अराइज होती है that is African sleeping sickness, और इसका जो वेक्टर होता है वो होता है tsetse fly, that is Glossina palpalis. Vector भी हमें याद रख लेने चाहिए क्योंकि वेक्टर भी पूछे जा सकते हैं कि अफ्रीकन स्लीपिंग सिकनेस जो है उसके लिए कौन सा वेक्टर रेस्पॉन्सिबल है। सेकंड क्या है? ट्रिप्नोसोमा क्रूजी। सेकंड क्या है? ट्रिप्नोसोमा क्रूजीज। इसकी वजह से जो कंडीशन अराइज होती है वो होती है चैगास डिजीज और अब अमेरिकन ट्रिप्नोसोमियासिस। इसको अमेरिकन ट्रिप्नोसोमियासिस इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये अम, जो यूएसए है, अमेरिका जो है, वहीं तक ही ये रेस्ट्रिक्टेड रहता है और इसके लिए जो रेस्पॉन्सिबल वेक्टर है दैट इज किसिंग बग। जो वेक्टर रेस्पॉन्सिबल है किसिंग बग और ट्राइटोमाइन बग, ये जो है ये यूएसए में ही या अमेरिका में ही पाया जाता है और वहीं तक ये जो है आ, सीमित रहता है। तो ये क्या है? चेगास डिजीज, जो किसकी वजह से होती है? ट्रिप्नोसोमा क्रूजी की वजह से। थर्ड डिजीज आती है दैट इज काला अजार और we can say dum dum fever. इसका, इसके लिए जो रेस्पॉन्सिबल प्रोटोजोआ है that mean that is Leishmania donovani. Leishmania donovani responsible है और इसका जो वेक्टर है that is sand fly Phlebotomus. Responsible कौन है इसके लिए? फ्लीबोटमस, इसको सैंड फ्लाई भी बोला जाता है। उसके बाद क्या आता है? लेशमानिया ट्रोपिका, और इसकी वजह से होता है ओरिएंटल शोर। इसकी वजह से कंडीशन अराइज होती है जिसको क्या बोलते हैं? ओरिएंटल शोर। और इसका दूसरा नाम क्या है? Cutaneous leishmaniasis. Cutaneous leishmaniasis. Vector जो है वो क्या है? वो सेम है, sand fly. Next is Trichomona vaginalis. Next is Trichomonas vaginalis, और इसके लिए जो रेस्पॉन्सिबल है ट्राइकोसोमो, ट्राइकोमोनास वेजाइनलिस से जो कंडीशन अराइज होती है दैट इज ट्राइकोमोनियासिस और वेजाइनाइटिस। इसके लिए कोई वेक्टर रेस्पॉन्सिबल नहीं है और जैसा इसका ट्रांसमिशन होता है due to sexually transmitted and no vector is responsible for the transmission of this condition that is trichomoniasis. ये जो मैंने मैंने मेंशन किए हैं प्रोटोजोआ से रिलेटेड जो भी कंडीशंस या डिजीज अराइज हो रही है उनको मैंने मेंशन किया है। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग बैक्टीरियल कंडीशंस पे देखते हैं। उससे पहले एंटामोइबा, जो फाइलम है वो है एंटामोइबा और एंटामोइबा में दो मेंशन किए हैं, एंटामोइबा हिस्टोलाइटिका और एंटामोइबा जिंजीवेलिस। एंटामोइबा जिंजीवेलिस और एंटामोइबा हिस्टोलाइटिका। तो हिस्टोलाइटिका की वजह से ब्लडी डाइसेंट्री हो जाता है या फिर डाइसेंट्री सिंपली हम लिख सकते हैं। और एंटामोइबा जिंजीवेलिस की वजह से पायरिया ऑफ गम्स, जो पायरिया होता है गम्स का, वो कंडीशन अराइज होती है इसकी वजह से। बैक्टीरिया देखो, विब्रियो कोमा की वजह से होता है कोलेरा, डिप्लोकोकस निमोनिया उसके लिए निमोनिया के लिए रेस्पॉन्सिबल है, साल्मोनेला टाइफी टाइफाइड फीवर, मैंने इसके लिए टेस्ट मेंशन कर दिया that is Widal test. Clostridium tetani, उसके टेटनस के लिए रेस्पॉन्सिबल है ये बैक्टीरिया। और क्या है, Mycobacterium tuberculosis, tuberculosis, Yersinia pestis, plague, Bordetella pertussis, whooping cough, Mycobacterium leprae, leprosis, leprosy के लिए, सिजेला डाइसेंट्रिक, सिजेला डाइसेंट्रिक, डाइसेंट्री के लिए, इसको बैक्टीरियल डाइसेंट्री भी बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं, बैक्टीरियल डाइसेंट्री, इसको बैक्टीरियल डाइसेंट्री भी बोला जाता है। लास्ट में क्या है मेंशन किया है, क्लोस्ट्रीडियम परफ्रिंजेंस, क्लोस्ट्रीडियम परफ्रिंजेंस ये किसके लिए रेस्पॉन्सिबल है, ये रेस्पॉन्सिबल है गैस गैंग्रीन के लिए। और गैस गैंग्रीन में क्या होता है कि जहां पे ब्लड सप्लाई कम होती है उस टिश्यू के अंदर, उस वहां पे अगर वाउंड होता है तो ये बैक्टीरिया जो है उस जगह पे चला जाता है, उस जगह पे वो अपने आप को स्टेब्लिश कर लेता है और फिर ये क्या करता है, ये कुछ रिलीज करता है गैसेज, जिसकी वजह से वहां का जो टिश्यू होता है उसमें गैंग्रीन होना शुरू हो जाता है और वो सड़ना शुरू हो जाता है। तो ये किस क्या हो गया, गैंग्रीन, जो कि है कौन सी, गैस गैंग्रीन, जो क्या है, गैस गैंग्रीन। कुछ वायरल डिजीज के बारे में देख लेते हैं।
वायरस जो रेस्पॉन्सिबल है उसके लिए, डिजीज के लिए, और पर्टिकुलर कौन सी डिजीज। देखो variola virus, small pox, rubella virus, measles, paramyxo virus, mumps, polio virus polio के लिए, एड्स के लिए human immunodeficiency virus, hepatitis virus जो है उसमें भी दो तीन टाइप्स के होते हैं ये, हेपेटाइटिस ए बी सी इस तरह से। तो ये जो है वो हेपेटाइटिस कोज करता है। डेंगू वायरस DENV बोला जाता है और ये है डेंगू के लिए रेस्पॉन्सिबल। रोटा वायरस जो है वो किसके लिए? डायरिया के लिए। एप्स्टीन बार वायरस जो है उससे क्या होता है? ग्लैंडुलर फीवर या मोनोन्यूक्लियोसिस, मोनोन्यूक्लियोसिस या ग्लैंडुलर फीवर यहां से इसकी वजह से होता है। तो बैक्टीरियल हो गई, प्रोटोजोन हो गए और वायरल हो गए। अब क्वेश्चंस को देखो कैसे करेंगे हम लोग, एक एक स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन। ये जितने भी क्वेश्चंस मैंने मेंशन किए हैं ये लास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर में आए हुए हैं और ये अलग अलग क्वेश्चन जो है वो यहां से हमने उठाए हुए हैं। देखो ये क्वेश्चन देखो, match the pathogens listed in column one with the disease listed in column second. तो रोटा वायरस क्या कोज करता है? रोटा वायरस कोज करता है डायरिया, ये हो गया मैच। लेशमानिया काला अजार, इसको आप देख चुके हो। अब Salmonella typhimurium, Salmonella typhimurium, Salmonella typhimurium में टाइफस फीवर यहां लिखा हुआ है, इसको आप देख के यहां पे क्या हो जाओगे, कंफ्यूज हो जाओगे। एप्स्टीन बार वायरस को लगा दो किसमें, नंबर फाइव में, ग्लैंडुलर फीवर। तो हमारे पास क्या आ गया, P is equal to second, Q is equal to third, और हमें क्या पता है S is equal to क्या है, S is equal to five. P second, Q third और S five किस में आ रहा है, कौन से ऑप्शन में आ रहा है, वो आ रहा है ऑप्शन नंबर बी में। लेकिन आर जो है वो क्या दिया गया है, आर दिया गया है वन, इस ऑप्शन में आर दिया गया है वन। ऐसा क्यों? क्योंकि जो साल्मोनेला टाइफीम्यूरियम जो है, साल्मोनेला टाइफीम्यूरियम ये ह्यूमंस के नॉन स्पेसिफिक होता है। It is non specific, non specific to humans, humans के स्पेसिफिक ये नहीं होता है। तो ये किसके स्पेसिफिक होता है? तो ये स्पेसिफिक होता है, ये स्पेसिफिक होता है किसके, कैटल्स के। ये एक स्पेसिफिक किसके होता है, कैटल्स के स्पेसिफिक होता है, हैन के स्पेसिफिक होता है, रेट और माइस और क्या पिग, ठीक है। और ये इन सब के वो स्पेसिफिक होता है और इनमें डिजीज काज करता है वो साल्मोनेला टाइफीम्यूरियम। लेकिन ह्यूमंस में कौन काज करता है? ह्यूमंस के स्पेसिफिक जो होता है वो कौन होता है? वो होता है Salmonella typhi and paratyphi, and paratyphi. Salmonella के जो पैराटाइफी और टाइफी होता है वो ह्यूमंस के अंदर जो कंडीशन है उसको कोज करता है और उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं टाइफाइड फीवर। क्या बोलते हैं? टाइफाइड फीवर, ठीक है, उसको क्या बोलते हैं? टाइफाइड फीवर। और ये ह्यूमंस तक कैसे आता है? साल्मोनेला टाइफीम्यूरियम जो है वो ह्यूमंस तक कैसे आता है? वो आता है थ्रू कॉन्टामिनेटेड, कॉन्टामिनेटेड वाटर और कॉन्टामिनेटेड फूड, कॉन्टामिनेटेड फूड, इसके थ्रू जो है वो ह्यूमंस के अंदर ट्रांसफर हो जाता है। तो अगर इस ऑप्शन में कॉन्टामिनेटेड फूड लिखा होता तो ये ज्यादा अच्छा था, कॉन्टामिनेटेड फूड यहां लिखा होता तो ये ज्यादा अच्छा ऑप्शन था। ये सिर्फ आपको कंफ्यूज करने के लिए दिया गया है। और अगर हम देखें, अगर हम देखें, अगर मोटा मोटा देखें तो आप साल्मोनेला टाइफीम्यूरियम देख के टाइफस फीवर जो है वो इसको इसके साथ मैच कर देते, लेकिन यहाँ क्या है, यहाँ कॉन्टामिनेटेड फूड जो है उसकी वजह से साल्मोनेला टाइफीम्यूरियम जो है वो ह्यूमंस के अंदर एंटर करता है, लेकिन वो ह्यूमंस के स्पेसिफिक नहीं होता है। तो एक तो ये हो गया क्वेश्चन। नेक्स्ट देखो, मलेरिया। मलेरिया किसकी वजह से होता है? मलेरिया किसकी वजह से होता है? प्लाज्मोडियम की वजह से। तो इसमें प्लाज्मोडियम सिर्फ एक ही दिया गया है। Plague, Chagas disease, sleeping sickness, और क्या दिया गया है? स्लीपिंग सिकनेस। तो अगर हम पीछे की तरफ देखें कि चेगास डिजीज किसकी वजह से हो रहा है और स्लीपिंग सिकनेस किसकी वजह से हो रहा है, देखो Chagas disease and sleeping sickness, देखो यहां से आपको यहीं से क्लियर हो जाएगा, आपको यहीं से ही क्लियर हो जाएगा, ठीक है। चेगास डिजीज ये रहा, ये किसकी वजह से होता है? ट्रिप्नोसोमा क्रूजी की वजह से, ट्रिप्नोसोमा क्रूजी की वजह से चेगास डिजीज और ट्रिप्नोसोमा गैम्बियंस की वजह से अफ्रीकन स्लीपिंग सिकनेस जो है वो कोज होता है। तो ऑप्शन क्या हो गया? Chagas disease, Trypanosoma cruzi.
ट्रिप्नोसोमा क्रूजी। और स्लीपिंग सिकनेस ट्रिप्नोसोमा गैम्बियंस। और क्या बच गया? प्लेग, यर्सिनिया पेस्टिस। इसकी वजह से क्या होता है? प्लेग। तो हमारे पास क्या आता है? हमारे पास P is equal to, हमारे पास क्या आता है? P is equal to four, P is equal to four. लेकिन ऑप्शन में फोर, दो ऐसे ऑप्शन है जिसमें P is equal to four दिया गया है। तो आपको एक ऑप्शन देखने से क्लियरिटी नहीं आएगी, उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा? उसके हम लिए हमें एक और ऑप्शन देखना पड़ेगा। जो भी आपको पता है वो देख लो। स्लीपिंग सिकनेस अगर आपको पता है तो ठीक है, मलेरिया आपको पता है, मलेरिया सबसे आसान रहेगा आपके लिए, प्लाज्मोडियम। तो आर जो है वो क्या है? आर हमारे पास क्या है? आर जो है वो सेकंड है, आर जो है उस वो क्या है? सेकंड के साथ मैच कर रहा है। तो इन दोनों में से पी जो है उसका फोर और आर का सेकंड जो है ये केवल इसी ऑप्शन में आ रहा है, ये वाले ऑप्शन में। तो ये जो है ये करेक्ट आंसर हो गया आपका। This one is the answer, this is the correct option. तो वहां से भी क्लियर हो जाएगा। तो ये सारी जो चीजें हैं ये आपको एक बार याद करनी पड़ेंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Cholera toxin, diphtheria toxin, tetanus toxin. तो सबसे पहले टेटनस की अगर मैं बात करूं तो टेटनस का टॉक्सिन जो होता है वो एक न्यूरोटॉक्सिन होता है। टेटनस का टॉक्सिन कैसा होता है? टेटनस का टॉक्सिन न्यूरोटॉक्सिन होता है। अगर आपको एक भी पता है S is equal to second के साथ मैच कर रहा है, तो देखो S और सेकंड का पेयरिंग केवल इसी के अंदर दिया गया है। तो this is the correct answer. अब हमें यह भी पता चल जाएगा कि पीक में क्या लिखा है, कोलेरा टॉक्सिन। तो कोलेरा टॉक्सिन क्या है? वो हो गया एंटेरोटॉक्सिन। वो क्या हो गया? एंटेरोटॉक्सिन। डिप्थीरिया टॉक्सिन जो है वो क्या है? साइटोटॉक्सिन। और लाइपोपॉलीसैकेराइड जो है वो क्या है? वो है एंडोटॉक्सिन। वो क्या है? एंडोटॉक्सिन। तो ये वाला क्वेश्चन थोड़ा सा ओड है, लेकिन आप इसको देख लेना कि टेटनस टॉक्सिन जो है वो कैसा होता है? न्यूरोटॉक्सिन। टेटनस टॉक्सिन जो है वो कैसा होता है? वो होता है न्यूरोटॉक्सिन, वो होता है न्यूरोटॉक्सिन। और बाकी इसमें मैच कर दिए गए हैं, आप मेंशन कर लेना कौन सा टॉक्सिन कौन सा होता है। इफ यहां से अगर क्वेश्चन आता है तो आपके लिए वो इजी हो जाएगा। ये क्वेश्चन भी बिल्कुल अलग आया था। Which of the following protozoan parasite belongs to phylum Apicomplexa? Apicomplexa phylum से इनमें से कौन सा बिलोंग करता है? तो यहां मैंने ऑप्शन जो है उसके आंसर्स डाल दिए हैं कि ये किससे बिलोंग करता है। तो टोक्सोप्लाज्मा गोंडी, ये ही जो है वो बिलोंग करता है किससे? एपीकॉम्प्लेक्सा से। करेक्ट आंसर तो हमारे पास ये हो गया, लेकिन ये बाकी के बचे हुए कौन से फाइलम से बिलोंग करते हैं? तो एंटामोइबा हिस्टोलाइटिका मैंने मेंशन किया था नीचे कि वो किस फाइलम से बिलोंग करता है। It belong from Amoebozoa phylum. Leishmania donovani belongs to Euglenozoa phylum और ट्राइकोमोनाज वेजाइनलिस जो है वो किससे बिलोंग कर रहा है? वो बिलोंग कर रहा है Metamonada. It belongs from the phylum Metamonada. ये क्वेश्चन बिल्कुल अलग है, दो ही क्वेश्चन थे जो बिल्कुल अलग पूछे गए थे। उसके अलावा बाकी सारे क्वेश्चन जो थे वो सिंपली क्वेश्चन थे, सिंपल सिंपल क्वेश्चन थे। और यहां से अगर क्वेश्चन कोई आता है तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपको वो क्वेश्चन ना आए। Match the entry in group one with the entry in group two. इसमें यह बताया गया है कि इस साइड में किस तरह के ऑर्गेनिज्म है और इस साइड में कौन-कौन सी डिजीज है। तो आपको यह पता है कि यहां क्या दे दिया, मलेरिया। मलेरिया किससे होता है? प्लाज्मोडियम। मलेरिया किससे होता है? प्लाज्मोडियम। और प्लाज्मोडियम क्या है? प्लाज्मोडियम एक प्रोटोजोआ है। प्लाज्मोडियम क्या है? प्लाज्मोडियम एक प्रोटोजोआ है। ट्यूबरक्लोसिस किससे होता है? माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस, ठीक है। और ये क्या है? ये है एक बैक्टीरिया। ये क्या है? एक बैक्टीरिया। इन्फ्लुएंजा, इन्फ्लुएंजा वायरस की वजह से होता है। इन्फ्लुएंजा किसकी वजह से होता है? वायरस की वजह से। तो हमें तीन तो पता चल गया, लेकिन ये मिस्थीनिया ग्रेविस क्या होती है? मिस्थीनिया ग्रेविस क्या होती है? मिस्थीनिया ग्रेविस एक ऑटो इम्यून कंडीशन होती है। This is an auto immune condition. और इस कंडीशन में क्या होता है, जैसे हमारे ये न्यूरॉन्स होते हैं, ठीक है, हमारे क्या होते हैं, ये न्यूरॉन्स होते हैं, और ये न्यूरॉन्स के जो टर्मिनल पार्ट होते हैं, न्यूरॉन्स के टर्मिनल पार्ट होते हैं, जैसे ये क्या हो गया हमारे पास, न्यूरॉन, न्यूरॉन, और इसके टर्मिनल पार्ट से क्या एसिटोकोलिन, ठीक है, यहां पे एसिटोकोलिन रिसेप्टर के अगेंस्ट एंटीबॉडी बन जाती है।
ठीक है, एसिटोकोलिन रिसेप्टर, और ये एक न्यूरोट्रांसमीटर है। तो यहां से क्या होगा, जैसे मतलब ये एक एक्सोन की नर्व एंडिंग है और ये दूसरे एक्सोन का बॉडी पार्ट है, तो ये यहां जो रिसेप्टर लगे हुए हैं, इसके रिसेप्टर, इसके अगेंस्ट एंटीबॉडी बन जाती है, किसमें, मिस्थीनिया ग्रेविस में। और जब एंटीबॉडी बन जाती है तो यहां पूरा का पूरा न्यूरो, ये जो नर्वस सिस्टम का जो नर्व कंडक्शन है वो पूरे का पूरा ठप पड़ जाता है। नर्व कंडक्शन जो है वो, वो इफेक्ट होता है यहाँ पे। एसिटा, एसिटाइलकोलिन रिसेप्टर के अगेंस्ट एंटीबॉडी बन जाती है किसमें, मिस्थीनिया ग्रेविस के अंदर। तो ये जो है ये इसके साथ मैच कर गया। S is equal to four, S is equal to four दो में दिया गया है, चलो इसको मैच कर लेते हैं। Bacteria, tuberculosis, virus, influenza, protozoa, malaria, और ये हो गया। आंसर देख लेना इसमें कौन सा मैच कर रहा है। नेक्स्ट भी चलते हैं। ये देखो, match the disease in group one with their positive organisms. इसमें डिजीज दिए गए हैं और क्या दिया गया है, पॉजिटिव ऑर्गेनिजम्स जो है वो यहाँ पे दिए गए हैं। तो बॉर्डिटेला पर्ट्यूसिस, अगर हमें ये भी पता है कि वोपिंग कफ किसकी वजह से होती है, बॉर्डिटेला पर्ट्यूसिस, तो हमने क्या लिख दिया कि एस जो है वो क्या है, सेकंड, वो सेकंड के साथ मैच कर रहा है। तो एस सेकंड के साथ मैच करवाया इन्होंने किसी से, यस, केवल एक ऑप्शन है जिसमें एस को सेकंड से मैच करवाया है। और गैस गैंग्रीन किसकी वजह से होता है ये हम देख चुके हैं। और क्यू क्यू जो है वो फर्स्ट के साथ मैच कर रहा है, और पी जो है वो किसके साथ मैच कर रहा है, थर्ड के साथ। वो किसके साथ मैच कर रहा है, थर्ड के साथ। This one is the correct answer, Bordetella pertussis. अगर आपको एक भी पता है इसमें से चार में से, तो आपके चांसेस बन जाते हैं कि आप क्वेश्चन जो है वो करेक्टली सोल्व कर पाओ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो आए हुए हैं। An organism that cause obstruction of lymphatic system. अगर हम ये नाम सुनते हैं लिम्फेटिक सिस्टम, तो सबसे पहले आपके दिमाग में जो बात आनी चाहिए वो आनी चाहिए एलिफेंटिएसिस। क्या आनी चाहिए? एलिफेंटिएसिस। वो क्या आनी चाहिए? एलिफेंटिएसिस। तो एलिफेंटिएसिस लिम्फ लिम्फेटिक सिस्टम से रिलेटेड एक कंडीशन होती है जिसमें एक निमेटोड होता है, एक निमेटोड होता है जिसका नाम क्या होता है? वाउसेरिया बैंक्रोफ्टी।
वाउचेरिया बैंक्रोफ्टी, जिसकी वजह से ये कंडीशन अराइज होती है। तो लिम्फेटिक सिस्टम से रिलेटेड इसने कंडीशन पूछी है, तो आंसर जो है इसका क्या आ जाएगा, वाउचेरिया बैंक्रोफ्टी जो है वो लिम्फेटिक सिस्टम के अंदर ऑब्स्टेकल कॉज कर देती है। और ये जो है इसके बारे में देख लेना, नीचे क्या करता है, यर्सिनिया पेस्टिस, नीचे मेंशन किया गया है कि ये क्या डिजीज कॉज करता है। Match the entry in group one with the entries in group two. बहुत सिंपल सा है, इसमें ये बताना है कि इससे क्या होता है, इससे क्या होता है, इससे क्या होता है। तो लेशमैनियासिस, ये देखो लेशमैनियासिस किसकी वजह से होता है, प्रोटोजोआ की वजह से। लेशमैनियासिस किसकी वजह से होता है, प्रोटोजोआ की वजह से। रूबेला, इसके नाम के पीछे ही वायरस लगता है, रूबेला वायरस, तो वायरस जो है दैट इज रूबेला, ये हो गया। बैक्टीरिया, एंथ्रेक्स और फंगस की वजह से एथलीट फुट डिजीज होती है। फंगस की वजह से क्या होती है, एथलीट फुट डिजीज। तो देखो क्यों हमारे पास क्या है, वो मैच कर रहा है थर्ड से, और एस हमारे पास जो है वो मैच कर रहा है किससे, फर्स्ट से। तो एस फर्स्ट एक तो इसमें है और एक इसमें है, और क्यू जो है वायरस और रूबेला, रूबेला वायरस, इसमें क्यू की वैल्यू थर्ड किसमें आया है, ये इस ऑप्शन में है। तो this one is the correct answer for this question. तो आप ये करोगे, मैच करोगे, तो आपने क्या करना है, नीचे लिख देना कि बैक्टीरिया। जब भी आप कोई क्वेश्चन सोल्व कर रहे हो तो इस तरह के क्वेश्चंस में क्या होगा कि आपका नॉलेज बिल्ट होगा, आपको पता चलेगा। अगर आपको ये पता चलेगा कि इसका करेक्ट आंसर ये है तो आप क्या करो, ये एग्जाम में नहीं करना है, जब आप प्रैक्टिस कर रहे हो उस टाइम ये सारी चीजें करनी है। बैक्टीरिया जो है वो उससे क्या होता है, एंथ्रेक्स, एंथ्रेक्स, ठीक है, एंथ्रेक्स हो गया। Virus, rubella virus, rubella, fungus से क्या होता है, फंगस से होता है एथलीट फुट। और लास्ट क्या बच गया, प्रोटोजोआ। प्रोटोजोआ से क्या होता है, प्रोटोजोआ से होता है लेशमैनियासिस, लेशमैनियासिस।
तो ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। और साथ में आपको ये भी पता चलेगा कि इसमें से अगर ये क्वेश्चन को थोड़ा सा चेंज करके पूछ लिया जाए कि एंथ्रेक्स किसकी वजह से कोज होता है, वो ऑप्शन में दे दे वायरस, फंगस, प्रोटोजोआ या बैक्टीरिया। सिर्फ इसमें से एक मेंशन कर दे कि एंथ्रेक्स किसकी वजह से हो रहा है और मेंशन कर दे ऑप्शन में वायरस, फंगस, प्रोटोजोआ या बैक्टीरिया, तो आपने टिक करना है बैक्टीरिया, क्योंकि आपने इस तरह से भी इस क्वेश्चन को थोड़ा सा रीड कर लिया और उसको राइट अप कर लिया और पढ़ लिया उसको, तो आप इस तरह से भी क्वेश्चन कर पाएंगे। ये क्वेश्चंस जो हैं, ये कुछ क्वेश्चंस आए हुए हैं एग्जाम के अंदर, और यहाँ से कोई क्वेश्चन अगर आप ना कर पाओ, मुझे नहीं लगता कि कोई क्वेश्चन जो है इसके अलावा कुछ आएगा यहाँ से, इस तरह के क्वेश्चंस ही आएंगे यहाँ से। तो ये आ, ये वाला माइक्रोबायोलॉजी के अंदर शायद आपने ये इसमें से कुछ पार्ट पढ़ा होगा, अच्छी बात है, लेकिन इस तरह से क्वेश्चंस आते हैं और आते रहे हैं, तो आप थोड़ा सा अपना यहाँ से देखो, मैम ने पढ़ाया है, थोड़ा सा वहां से देखो, और यहाँ से आप मैक्सिमम जितना कर पाओ। एक तो ये जो मेंशन किए गए हैं स्लाइड के अंदर, ये वाले सारे, आपको ये सारे पता होने चाहिए, आपको ये सब पता होना चाहिए। और मैंने यहाँ भी मेंशन किया है कि ये सारे के सारे वायरस हैं और पीछे वाले ये जो है ये फाइलम अमीबोजोआ के मेंबर है, और ये सारे क्या है, बैक्टीरियल पैरासाइट हैं जिनसे डिजीज होती है। और साथ में मैंने मेंशन किया है कि प्रोटोजोआ और उनसे रिलेटेड डिजीज, तो ये भी सारे प्रोटोजोआ हैं, और ये ऊपर वाले तो प्लाज्मोडियम की ही स्पीसीज हैं, इनसे क्या क्या होता है ये भी मेंशन किया है। तो ये वाली चीजें, ये जो टेबल है ये देख लो, मैम ने आपको जो पढ़ाया है वो देख लो, और इस तरह की कुछ टेबल्स आपको मिलती हैं कि पैरासाइट्स कौन कौन से बैक्टीरियल पैरासाइट्स या वायरल पैरासाइट्स, फंगल पैरासाइट्स, उनसे कौन कौन से डिजीज अराइज होती है, वो सारे आपको पढ़ लेने पड़ेंगे। तो यही इतने जो ये क्वेश्चन आए हुए हैं, ये मैंने आपके लिए निकाले थे सारे के सारे क्वेश्चन जो अभी तक 2022 तक आए हुए हैं, 2013 से लेके, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आप बिल्कुल भी किसी भी हाल में ये वाला क्वेश्चन आपने छोड़ना नहीं है, और ये क्वेश्चन बिल्कुल डेफिनेटली आपने करके आना है, और बिल्कुल प्रोबेबल चांस है कि ये क्वेश्चन, इस तरह का क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाएगा, क्योंकि ये क्वेश्चन काफी टाइम से चलता आ रहा है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप प्रैक्टिस करते रहिए, मोटिवेटेड रहिए, तैयारी बिल्कुल भी ना छोड़ें, और आप जितना अभी जोर लगा रहे हो उससे ज़्यादा जोर लगा दो पढ़ने में, क्योंकि आपको एग्जाम निकालना है। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए thank you very much. I hope कि आपको ये सारी चीज़ें पस, आ, समझ आ रही हैं।